Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, जो भी SSC CHSL 2023 का एग्ज़ाम दिए थे और अपने आंसर की का इंतज़ार कर रहे थे, फाइनली उनका इंतज़ार खत्म हो गया है और एसएससी के तरफ से SSC CHSL 2023 का जो आंसर की है वो रिलीज़ कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन से जो है SSC CHSL 2023 का आंसर की जो है वो चेक कर सकते हैं। तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CHSL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो आपको एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद आज के डेट में यानी 31 मार्च को जो है आपका एक नोटिस रिलीज़ किया गया है, जो कि uploading of tentative answer keys CHSL tier 1 exam यानी CHSL tier 1 का जो एग्जाम लिया गया था उसका आंसर की जो है वो रिलीज़ कर दिया गया है। तो सिंपली जो आपको इस पर क्लिक करके जो है पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। तो जैसे ही आप पीडीएफ को डाउनलोड करोगे आपके सामने जो है पीडीएफ खुलकर आ जाएगा, जहां पर आपका बताया जा रहा है कि जो आपका CHSL tier 1 का एग्जाम है ये आपका 9 मार्च से लेकर 21 मार्च 2023 तक जो है टीयर 1 का एग्जाम जो है वो आपका लिया गया था। उसके बाद आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। नीचे जब आप स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर click here for candidate response sheet देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली जो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ना, आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस खुलकर आएगा, जहां पर आपको सबमिट वाला सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली जो आपको सबमिट वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको फिर से क्लिक here वाले पे जो है क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक here वाले पे क्लिक करोगे ना, तो आपसे जो वो कैंडिडेट लॉगिन मांगेगा। तो देखिए कैंडिडेट लॉगिन में सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर डालना होगा। जैसे ही आप अपना रोल नंबर डालोगे उसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड फिल करना है। बहुत सारे बच्चे जो है यहाँ पर गलती करते हैं, पासवर्ड में क्या फिल करते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि पासवर्ड में जो है आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बता दूं कि आपका अगर डेट ऑफ बर्थ 4 मार्च 1999 है तो आपको यहाँ पर क्या फिल करना होगा। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो आपको 04 उसके बाद जो आपका 03 1999 ये जो आपको यहाँ पर पासवर्ड के तौर पे जो वो टाइप करना होगा। जैसे ही आप पासवर्ड डालोगे उसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन वाला सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली जो आपको लॉगिन वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले पे क्लिक करोगे आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस खुल कर आएगा। आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना होगा, आपको यहाँ पर क्लोज वाला विंडो देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली जो आपको क्लोज वाले पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पर देखिए ये जो कैंडिडेट्स थी ना वो एब्सेंट थी, इसलिए इनका जो आंसर की है वो दिखाया नहीं जा रहा है।
लेकिन देखिए अगर आपने एग्जाम दिया तो आपके इस प्रकार से इंटरफेस खुल कर आएगा। आपको यहाँ पर जो है to download your question paper CHSL 2022 tier one click here, ये जो आपको हेयर दिख रहा है ना, तो सिंपली जो आपको हेयर वाले पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप हेयर वाले पे क्लिक करोगे उस प्रकार इसके बाद आपका इस प्रकार से इंटरफेस खुल कर आएगा, जहाँ पर सबसे पहले आपका रोल नंबर दिया रहेगा, उसके बाद आपका कैंडिडेट्स नेम दिया रहेगा, उसके बाद कहाँ पर एग्जाम हुआ था ये एग्जाम आपका दिया रहेगा और किस डेट में आपका एग्जाम हुआ था वो आपका एग्जाम डेट जो आपको देखने को मिल जाएगा और एग्जाम टाइम जो उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखिए मैं आपको बता दूं कि अपना आंसर की जो आपको चेक कैसे करना है। तो देखिए आपको यहाँ पर क्वेश्चन आईडी जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो आपने जो आपने क्वेश्चन जो टिक किया ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और जो एसएससी की तरफ से आंसर रिलीज किया गया है वो आपको ग्रीन कलर में जो वो देखने को मिल जाएगा। तो आप इस प्रकार से जो अपना आंसर की है वो चेक कर सकते हैं। और आंसर की चेक करने के बाद आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स जो वो बन रहे हैं, ताकि मैं एक कल जो आपको कटअप पर वीडियो भी जो है वो प्रोवाइड कर सकूं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह एसएससी से पल पल की अपडेट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.